तो आज की इस वीडियो में हम लोग class 11 Mathematics का chapter 1 sets चैप्टर का exercise 1.5 से क्वेश्चन नंबर 5, 6 और 7 को सॉल्व करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने एक्सरसाइज 1.1 से लेके 1.4 तक कंप्लीट कर दिया है और इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 4 तक सॉल्व करके मैंने आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड कर दिया है। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो सारे वीडियोस का प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाएगा। आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करके उन सारे वीडियोस को एक एक करके देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक अपना प्यारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप हमारे चैनल को फॉलो करेंगे तो class 11 Mathematics के लिए आप लोगों को कोई भी एक्स्ट्रा ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 5 में बोल रहे हैं, देखिए draw appropriate Venn diagram for each of the following. तो यहां पर हम लोगों को चार क्वेश्चन दिया गया है, इन चारों क्वेश्चन का वेन डायग्राम ड्रॉ करना है। अब वेन डायग्राम का मतलब क्या है? वेन डायग्राम का मतलब है सेट को हम लोग जो डायग्राम में रिप्रेजेंट करेंगे तो उस डायग्राम को वेन डायग्राम कहा जाता है। मतलब सेट का अगर हम लोग एक डायग्राम बनाएंगे तो वो जो डायग्राम हम लोग बनाएंगे उस डायग्राम को ही वेन डायग्राम कहा जाता है। तो यहां पर हम लोगों को ये जो चार क्वेश्चन दिया गया है इन चारों क्वेश्चन का वेन डायग्राम बनाना है। तो चलिए यहां पर एक एक करके डायग्राम बनाना शुरू करते हैं। पहला रोमन 1 में यहां पर हम लोगों को दिया गया है, देखिए रोमन 1 में हम लोगों को दिया गया है A union B whole complement, इसका हम लोगों को वेन डायग्राम बनाना है। तो चलिए यहां पर शुरू करते हैं। पहले तो यहां पर हम लोग एक रेक्टेंगल बना लेंगे। तो यहां पर हम लोगों ने एक रेक्टेंगल बना लिया और ये जो रेक्टेंगल है ये रेक्टेंगल का नाम हम लोगों ने दे दिया यू, मतलब ये पूरा रेक्टेंगल हमारा क्या है, यूनिवर्सल सेट है। अभी इसके अंदर यहां पर हम लोग ए और बी को ड्रॉ करेंगे। तो यहां पर हम लोग ये जो सर्कुल है इस सर्कुल को हम लोगों ने ए नाम दे दिया। अभी इस सर्कुल का कुछ पोर्शन लेके हम लोगों को बी बनाना है। तो यहां पर कुछ पोर्शन लेके यहां पर हम लोगों ने और एक सर्कुल बना दिया और इसका नाम दे दिया हम लोगों ने बी। अभी यहां पर हम लोग पहले तो क्या करेंगे, ए यूनियन बी को यहां पर हम लोग मार्क करेंगे। तो यहां पर ए यूनियन बी का मतलब क्या है, ए यूनियन बी मतलब ए और बी मिला के, तो ए और बी मिला देंगे, मतलब यहां पर ए और बी को यहां पर हम लोग कुछ इस तरह से यहां पर मार्क कर देंगे। ए और बी को यहां पर कुछ इस तरह से यहां पर हम लोग मार्क कर देंगे। तो ये जो मैं मार्क किया है, ये जो मैं इस रेक्टेंगल के अंदर जो पोर्शन को मैंने मार्क किया है, ये कौन सा पोर्शन आया है, ये पोर्शन है आपका ए यूनियन बी का पोर्शन। ये जो मैंने रेक्टेंगल के अंदर में जो पोर्शन मार्क किया है ये पोर्शन कौन सा है, ए यूनियन बी का पोर्शन। अभी हम लोगों को ए यूनियन बी का पोर्शन नहीं चाहिए, हम लोगों को ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट चाहिए। होल कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या है, मतलब ए यूनियन बी को छोड़ के, ए यूनियन बी का पोर्शन को छोड़ के यू में जो पोर्शन है उनको हम लोगों को मार्क करना है। तो ए यूनियन बी मतलब ए और बी का जो पोर्शन यहाँ पर हम लोगों ने मार्क किया है उसको छोड़ देंगे, उसको छोड़ देंगे मतलब क्या हो जाएगा, बाहर वाले पोर्शन को हम लोग मार्क कर देंगे तो वो हो जाएगा हमारा ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट। तो ये हमारा ए यूनियन बी है। अभी हम लोगों को ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट ड्रॉ करना है, तो फिर से यहाँ पर हम लोग और एक रेक्टेंगल यहाँ पर बना देंगे और बाहर में यहाँ पर हम लोग यू दे देंगे, मतलब ये पूरा हमारा क्या है, ये पूरा हमारा यूनिवर्सल सेट है। इसके अंदर यहाँ पर हम लोगों ने ए दे दिया, ए का पोर्शन लेके बी दे दिया, तो ये हमारा ए है, ये हमारा बी है। अभी यहाँ पर हम लोगों को ए यूनियन बी तो यहाँ पर हम लोगों ने ड्रॉ किया है, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट, होल कॉम्प्लीमेंट मतलब ए और बी को छोड़ के, तो ए और बी को छोड़ देंगे तो बाहर में कौन सा पोर्शन रह गया है, ये जो पोर्शन मैं मार्क कर रहा हूं ये पोर्शन हमारा हो जाएगा हमारा ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट। तो बाहर वाले पोर्शन को हम लोगों को कुछ इस तरह से, हम लोगों को कुछ इस तरह से यहां पर मार्क कर देना है। तो ये जो पोर्शन मैं मार्क कर रहा हूं ये कौन सा पोर्शन है, ये पोर्शन है आपका ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट। तो ये हो गया आपका रोमान वन का वेन डायग्राम, और मेरे ख्याल से रोमान वन का वेन डायग्राम भी आप लोगों को समझ में आया होगा। अब ये पोर्शन मार्क आप किसी भी तरह से कर सकते हैं, आप डॉट डॉट देके भी कर सकते हैं, इस, इससे कोई मतलब नहीं है, आप यहाँ पर डॉट डॉट देके भी यहाँ पर वेन डायग्राम को यहाँ पर ऐसे मार्क कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका रोमान वन का सोल्यूशन। मेरे ख्याल से रोमान वन का वेन डायग्राम किस तरह से हम लोगों ने ड्रॉ किया है ये आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट रोमान टू में चलते हैं। रोमान टू में हम लोगों को क्या करना है, देखिए रोमान टू में हम लोगों को पहले तो ए कॉम्प्लीमेंट ड्रॉ करना है, उसके बाद बी का कॉम्प्लीमेंट ड्रॉ करना है, उसके बाद A complement intersection B complement, मतलब ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट में जो पोर्शन कॉमन है उस पोर्शन को हम लोगों को ड्रॉ करना है। तो चलिए यहां पर रोमान टू को ड्रॉ करना शुरू करते हैं। रोमान टू, टू में हम लोगों को ड्रॉ करना है A complement intersection B complement. तो सेम इसी तरह यहां पर हम लोग उसकी तरह यहां पर हम लोग रोमान वन की तरह यहां पर हम लोगों ने एक रेक्टेंगल बना दिया, और ये क्या है, ये हमारा यूनिवर्सल सेट है। इसका अंदर हम लोग ए दे देंगे, ए का पोर्शन लेके बी दे देंगे, तो ये क्या है हमारा ए और बी। अभी इसमें हम लोग सिर्फ ए कॉम्प्लीमेंट, ए कॉम्प्लीमेंट को शो करेंगे। ए कॉम्प्लीमेंट मतलब ए को छोड़ के, ए कॉम्प्लीमेंट क्या, ए कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या है, ए को छोड़ के। तो ए को छोड़ के बाकी जो बाहर में जो पोर्शन बाकी रह, रह जाएगा उसको हम लोग यहां पर शो कर देंगे। ए कॉम्प्लीमेंट मतलब ए को, ए सेट को छोड़ के बाहर में जो पोर्शन है, देखिए ए सर्कुल को छोड़ के बाहर जो पोर्शन है उस पोर्शन को हम लोगों को मार्क करना है। तो यहां पर हम लोग ए, ए सेट को छोड़ के बाहर में जो पोर्शन रह गया है उसको हम लोगों ने यहां पर मार्क कर दिया। तो ये क्या हो गया, ये हमारा ए का कॉम्प्लीमेंट हो गया। अभी सेम इसी तरह यहां पर हम लोग बी का कॉम्प्लीमेंट को यहां पर हम लोग शो करेंगे।
बी कॉम्प्लीमेंट यहाँ पर हम लोग शो करेंगे, तो, तो इसको हम लोगों ने यू नाम दे दिया। अभी इसको, इसके अंदर हम लोगों ने ए दे दिया, उसके बाद बी दे दिया, ये हमारा ए है, ये हमारा बी है। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम लोग बी कॉम्प्लीमेंट को शो करेंगे। बी कॉम्प्लीमेंट मतलब बी सेट को छोड़ के, तो बी सेट को छोड़ के बाहर में जो पोर्शन, बाहर का जो एक्स्ट्रा पोर्शन है उसको हम लोग कुछ इस तरह से यहां पर मार्क कर देंगे। तो यहां पर हम लोग बी पोर्शन, बी सेट को, बी का पोर्शन को छोड़ के यहां पर बाहर वाले पोर्शन को हम लोगों ने यहां पर कुछ इस तरह से मार्क कर दिया। अभी ये हो गया हमारा बी कॉम्प्लीमेंट। अभी हम लोगों को क्या करना है, देखिए हम लोगों को ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट दोनों का क्या करना है, इंटरसेक्शन लेना है। तो दोनों में कॉमन पार्ट क्या है, देखिए दोनों में कॉमन पार्ट क्या है, इस, इसमें देखिए ये पोर्शन नहीं आया है और इस सेट में देखिए बी का पोर्शन नहीं आया है। तो दोनों पोर्शन में दोनों का इंटरसेक्शन लेना है, मतलब इस पोर्शन और इस पोर्शन का इंटरसेक्शन, मतलब यहां पर मिडिल में हम लोग ये दे देंगे, मिडिल में हम लोग ये दे देंगे, मतलब ये पोर्शन और ये पोर्शन दोनों का इंटरसेक्शन, मतलब दोनों में कॉमन पार्ट क्या है। तो दोनों में कॉमन पार्ट क्या आ रहा है, दोनों में कॉमन पार्ट आ रहा है बाहर वाले पोर्शन। आप देख सकते हैं, देखिए इसमें ए, ए सर्कल का पोर्शन नहीं आया है और इसमें बी सर्कल का पोर्शन नहीं आया है, और दोनों में कौन सा पोर्शन दोनों में आया है, बाहर वाले पोर्शन। तो दोनों का इंटरसेक्शन, मतलब दोनों का इंटरसेक्शन लेके यहां पर हम लोग इक्वल टू देके यहां पर हम लोग ड्रॉ कर देंगे, इक्वल टू देके यहां पर हम लोग ड्रॉ कर देंगे। तो ये मैंने एक रेक्टेंगल बना दिया और बाहर में यहां पर हम लोगों ने यू दे दिया। अभी अंदर में यहां पर हम लोग ए दे देंगे, उसके बाद यहां पर बी दे देंगे। तो ये हमारा ए है और ये हमारा बी है। तो ए और बी को छोड़ के बाकी पोर्शन को यहां पर हम लोग मार्क कर देंगे। तो बाकी बाहर वाले पोर्शन हमारा कॉमन पार्ट है। तो बाहर वाले पोर्शन को हम लोगों ने कुछ इस तरह से यहां पर बाहर वाले पोर्शन को, बाहर वाले पोर्शन को हम लोगों ने कुछ इस तरह से मार्क कर दिया, कुछ इस तरह से यहां पर बाहर वाले पोर्शन को मार्क कर दिया। और नीचे यहां पर नीचे हम लोग क्या लिखेंगे, नीचे हम लोग लिख देंगे, नीचे ये पोर्शन क्या है, ये पोर्शन है हमारा A complement intersection B complement. तो ये हो गया हमारा रोमान टू का वेन डायग्राम। और मेरे ख्याल से रोमान टू का वेन डायग्राम आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट रोमान थ्री का वेन डायग्राम को ड्रॉ करते हैं। रोमान थ्री में यहां पर हम लोगों को दिया गया है, देखिए ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट। तो चलिए यहां पर रोमान थ्री का वेन डायग्राम को ड्रॉ करते हैं। इसमें हम लोगों को ड्रॉ करना है, देखिए ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट। तो पहले तो यहां पर हम लोग ए इंटरसेक्शन बी को ड्रॉ करेंगे। पहले हम लोग क्या करेंगे, ए इंटरसेक्शन बी को ड्रॉ करेंगे। तो यहां पर हम लोगों ने एक रेक्टेंगल बना के इसको यू नाम दे दिया, अंदर में हम लोग ए दे देंगे, उसके बाद बी दे देंगे। तो यहां पर हम लोग ए और बी नाम दे देंगे। अब यहां पर पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग ए इंटरसेक्शन बी का पोर्शन को ड्रॉ करेंगे। तो ए इंटरसेक्शन बी का मतलब क्या है, ए इंटरसेक्शन बी का मतलब है ए और बी में कॉमन पार्ट को हम लोगों को ड्रॉ करना है। तो ए और बी का देखिए कॉमन पार्ट क्या है, ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन है, ये पोर्शन क्या है, ए और बी में कॉमन है। तो इस पोर्शन को हम लोग ऐसे यहां पर ड्रॉ कर देंगे, ऐसे ऐसे मार्क कर देंगे, तो ये हो गया हमारा ए इंटरसेक्शन बी का वेन डायग्राम। अब ये हम लोगों को ए इंटरसेक्शन बी का नहीं, ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट को ड्रॉ करना है। तो ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट मतलब ये जो ए इंटरसेक्शन बी का पोर्शन हम लोगों ने मार्क किया है, इस पोर्शन, इस पोर्शन को छोड़ के बाकी जो पोर्शन रह गया है वो पोर्शन हो जाएगा हमारा ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पर फाइनली नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग राइट साइड में ही यहाँ पर हम लोग बना देंगे, फिर से एक रेक्टेंगल बना दिया और इसका नाम हम लोगों ने यू दे दिया, अंदर में यहाँ पर ए दे दिया, उसके बाद बी दे दिया और ये इसका नाम ए है, इसका नाम बी है। अब यहाँ पर हम लोगों को क्या शो करना है, यहाँ पर हम लोगों को ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट का वेन डायग्राम शो करना है। अब ये था हमारा ए इंटरसेक्शन बी का मार्किंग पोर्शन। तो ये जो मार्क क्या है, इस मार्किंग पोर्शन को छोड़ के एक्स्ट्रा क्या है, एक्स्ट्रा क्या आ रहा है, एक्स्ट्रा ये आ रहा है, तो एक्स्ट्रा पोर्शन को हम लोग यहाँ पर ड्रॉ कर देंगे। एक्स्ट्रा पोर्शन मतलब ये जो कॉमन पार्ट है, इस कॉमन पार्ट को छोड़ के बाकी जो पोर्शन रह गया है उसको हम लोग कुछ इस तरह से यहाँ पर मार्क कर देंगे। तो ये हो जाएगा हमारा ए इंटरसेक्शन बी का वेन डायग्राम। ये जो पोर्शन रहे, ये कॉमन पोर्शन को छोड़ के, ये कॉमन पोर्शन को छोड़ के बाकी जो एक्स्ट्रा पोर्शन है उसको हम लोग कुछ इस तरह से यहाँ पर मार्क कर देंगे। तो ये हो जाएगा हमारा ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट का वेन डायग्राम। और मेरे ख्याल से यहाँ पर रोमान थ्री का वेन डायग्राम भी आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर रोमान फोर को सॉल्व करते हैं। रोमान फोर में यहाँ पर हम लोगों को दिया गया देखिए A complement union B complement, A complement union B complement का वेन डायग्राम ड्रॉ करना है। तो चलिए यहाँ पर ड्रॉ करना शुरू करते हैं। रोमान फोर में हम लोगों को दिया गया है A complement union B complement का वेन डायग्राम ड्रॉ करना है। तो पहले तो हम लोग ए कॉम्प्लीमेंट का वेन डायग्राम ड्रॉ करेंगे, उसके बाद बी कॉम्प्लीमेंट का वेन डायग्राम ड्रॉ करेंगे, उसके बाद दोनों का यूनियन ले लेंगे। तो यहाँ पर पहले तो यहाँ पर हम लोग यहाँ पर एक रेक्टेंगल बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक रेक्टेंगल बना दिया और इसका नाम मैंने यू दे दिया, इसका नाम मैंने यू दे दिया, यहाँ पर इसके अंदर ए दे दिया, उसके बाद बी दे दिया। अब पहले तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस डायग्राम में हम लोग ए कॉम्प्लीमेंट को शो करेंगे। ए कॉम्प्लीमेंट मतलब ए को छोड़ के, जैसे कि रोमान टू में हम लोगों ने देखा था, ए कॉम्प्लीमेंट मतलब ए को छोड़ के, तो ए को छोड़ के बाहर वाले पर्सन को हम लोग यहाँ पर कुछ इस तरह से यहाँ पर मार्क कर देंगे। ए कॉम्प्लीमेंट मतलब ए को छोड़ के बाहर वाले पर्सन को हम लोगों को मार्क करना है, तो बाहर वाले पर्सन को हम लोगों ने कुछ इस तरह से यहाँ पर मार्क कर दिया, कुछ इस तरह से यहाँ पर बाहर वाले पर्सन को हम लोगों ने ऐसे मार्क कर दिया। तो ये हो गया हमारा ए कॉम्प्लीमेंट। ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा ए कॉम्प्लीमेंट। अब नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट बी कॉम्प्लीमेंट में आइए। तो नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग बी कॉम्प्लीमेंट को यहाँ पर शो करेंगे। बी कॉम्प्लीमेंट का वेन डायग्राम को यहाँ पर हम लोग ड्रॉ करेंगे। तो ये हमारा यूनिवर्सल सेट हो गया, इसका अंदर हम लोगों ने ए दे दिया, उसके बाद बी दे दिया, ये हमारा ए है, ये हमारा बी है। तो यहाँ पर हम लोग बी कॉम्प्लीमेंट को शो करेंगे। बी कॉम्प्लीमेंट मतलब बी को छोड़ के, तो बी को छोड़ के बाहर वाले पर्सन को हम लोगों को ड्रॉ करना है, बाहर वाले पर्सन को हम लोगों को कुछ इस तरह से यहाँ पर मार्क करना है।
मैंने आपको बताया मार्क आप किसी भी तरह से कर सकते हैं, डॉट डॉट देके किसी भी तरह से आप मार्क कर सकते हैं। तो मैं कुछ इस तरह से मार्क कर रहा हूं ताकि समय कम लगे, इसके लिए मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से मार्क कर रहा हूं ताकि जल्दी जल्दी यहाँ पर मैं वेन डायग्राम को ड्रॉ कर सकूं। तो ये हो गया हमारा बी कॉम्प्लीमेंट, मतलब बी को छोड़ के। अभी इन दोनों का यूनियन लेना है, तो इन दोनों का यूनियन मतलब इन दोनों को मिला के, इन दोनों का कॉमन पार्ट नहीं है, इन दोनों को मिला के हम लोगों को यहाँ पर वेन डायग्राम बनाना है। तो इन दोनों का मिला के मतलब यहाँ पर यूनियन दे दिया। अभी यहाँ पर हम लोग इन दोनों को जब मिलाएंगे तो जो वेन डायग्राम बनेगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका A complement union B complement. तो दोनों को मिला के देखिए दोनों में कौन सा पार्ट मार्क नहीं हुआ है, दोनों में ये जो पोर्शन है दोनों का कॉमन पोर्शन, मतलब ए और बी का कॉमन पोर्शन जो है इसको छोड़, ये जो पोर्शन है ये दोनों में मार्क नहीं हुआ है, तो ये पोर्शन को छोड़ के बाकी पोर्शन को हम लोग मार्क कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा A complement union B complement का वेन डायग्राम। तो यहां पर हम लोग ए दे देंगे, उसके बाद बी दे देंगे, तो यह हमारा ए है, ए है और ये हमारा बी है। तो ये कॉमन पोर्शन को छोड़ के बाकी पोर्शन को यहां पर हम लोग ऐसे मार्क कर देंगे, कॉमन पोर्शन को छोड़ के बाकी पोर्शन को यहां पर हम लोग मार्क कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा A complement union B complement का वेन डायग्राम। तो यहां पर हम लोग कुछ इस तरह से यहां पर मार्क करेंगे, कुछ इस तरह से यहां पर हम लोगों ने मार्क कर दिया, तो ये हो गया हमारा A complement union B complement का वेन डायग्राम। और मेरे ख्याल से यहाँ पर A complement union B complement का वेन डायग्राम भी आप लोगों को समझ में आया होगा। यहाँ पर ये जो कॉमन पोर्शन है ये आपका मार्किंग में नहीं आएगा, ये जो कॉमन पोर्शन है ये मार्किंग में नहीं आया है, आएगा, इसको छोड़ के बाकी पोर्शन, बाहर वाले पोर्शन को हम लोगों को मार्क कर देना है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फाइव का कंप्लीट सॉल्यूशन। और मेरे ख्याल से यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में यहां पर देखिए हम लोगों को दिया गया है let U be the set of all triangles in a plane. तो यू क्या है, यू हमारा set of all triangles in a plane. Plane में जितना भी टाइप ऑफ ट्रायंगल थे सारे ट्रायंगल को लेके यहां पर हम लोगों को एक you set दिया गया है। उसके बाद बोल रहे देखिए if capital A is the set of all triangles with at least one angle different from 60 degree, what is A complement. तो यहां पर चलिए सॉल्यूशन शुरू करते हैं। तो यहां पर हम लोगों को यू दिया गया है। यू क्या है हमारा, यू है आपका the set of, the set of all triangles, the set of all triangles in a plane, the set of all triangles in a plane. मतलब ये जो यू है इसमें सभी टाइप ऑफ ट्रायंगल्स है, इसमें आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसमें आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, इसमें आपका, आपका, आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल है। प्लेन में जितना भी टाइप ऑफ ट्रायंगल है सारे टाइप ऑफ ट्रायंगल इस सेट में है। उसके बाद हम लोगों को ए दिया गया है। ए क्या है, ए है आपका the set of, the set of all triangles, the set of all triangles with, with at least, with at least one angle, one angle different from 60 degree. ये क्या है? ये आपका वो टाइप ऑफ ट्रायंगल है जिस ट्रायंगल का एक एंगल, कम से कम एक एंगल 60 डिग्री से डिफरेंट है। एक एंगल कम से कम, अभी ट्रायंगल में देखिए, ट्रायंगल में तो तीन ही एंगल होता है, तो ये जो ए सेट है इसमें कौन कौन सा ट्रायंगल आएगा? वो ट्रायंगल आएगा जिस ट्रायंगल का कम से कम एक एंगल 60 डिग्री से डिफरेंट है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, इस ए सेट में वो सेट ऑफ ट्रायंगल आएगा जो ट्रायंगल का कम से कम एक एंगल 60 डिग्री से डिफरेंट है। अब मान लीजिए यहां पर मैं एक ट्रायंगल को अगर ड्रॉ करूं, अब मान लीजिए यहां पर ये एंगल 50 डिग्री दे दिया, ये एंगल 100 डिग्री दे दिया, दे दिया तो ये हंड्रेड, 150 डिग्री हो गया और ये एंगल मतलब 30 डिग्री है। तो ये देखिए ये ट्रायंगल का तीनों एंगल आपका तीनों एंगल 60 डिग्री से डिफरेंट है, तो ये ट्रायंगल इसमें आएगा। कम से कम एक एंगल अगर 60 डिग्री से डिफरेंट है तो वो ट्रायंगल इसमें आ जाएगा। अभी मान लीजिए, मान लीजिए और एक ट्रायंगल में यहां पर ड्रॉ किया, ये एंगल 60 डिग्री है मान लीजिए, ये एंगल आपका मान लीजिए 30, अ, मान लीजिए ये एंगल भी 60 डिग्री है, तो 60 डिग्री 60 डिग्री, तो मान लीजिए ये 60 डिग्री नहीं, मान लीजिए ये 50 डिग्री है, तो यहां पर 110 डिग्री हो गया, और मान लीजिए ये 70 डिग्री है, तो ये ट्रायंगल इसमें आ जाएगा। तो कम से कम एक एंगल आपका 60 डिग्री से डिफरेंट, डिफरेंट होना चाहिए। कम से कम एक एंगल आपका 60 डिग्री से डिफरेंट हो तो वो ट्रायंगल इस सेट में आ जाएगा। अभी हम लोगों को इस ए सेट का कंप्लीमेंट निकालना है, तो कंप्लीमेंट कैसे निकालेंगे? कंप्लीमेंट क्या आएगा? कंप्लीमेंट में वो ट्रायंगल आ जाएगा जिसका no angle different from 60 degree हो। कम से कम एक एंगल डिफरेंट फ्रॉम 60 डिग्री का मतलब क्या है? कम से कम एक एंगल मतलब एक से ज्यादा भी हो सकता है और एक से ज्यादा मतलब मैक्सिमम 3 हो सकता है। तो एक कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो क्या आएगा? एक कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा आपका the set of all triangles with no angle different from 60 degree, मतलब वो ट्रायंगल जिसका कोई भी एंगल 60 डिग्री से डिफरेंट नहीं है। तो यह कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा? देयरफॉर ये कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा आपका the set of, the set of all triangles, the set of all triangles with, with no angle, the set of all triangles with no angle different from 60 degree, different from 60 degree. अब ये जो लाइन है the set of all triangles with no angle different from 60 degree, with no angle different from 60 degree का मतलब क्या है? With no angle different from 60 degree का मतलब क्या है? कोई भी एंगल 60 डिग्री से डिफरेंट नहीं है। That means क्या है? That means तीनों एंगल क्या है? तीनों एंगल आपका 60 डिग्री है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, with no angle different from 60 degree का मतलब क्या है? विथ नो एंगल डिफरेंट का डिफरेंट फ्रॉम 60 डिग्री का मतलब है तीनों एंगल आपका 60 डिग्री है, और तीनों एंगल आपका 60 डिग्री है मतलब ये क्या कौन सा टाइप ऑफ ट्रायंगल है? ये आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा। तो ये जो लाइन है इसको हम लोग और भी सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं, इसको हम लोग और भी सिंप्लीफाई करके लिखेंगे तो क्या हो जाएगा? Equal to the set of, the set of all equilateral triangle, the set of all equi Equilateral triangles. तो ये हो गया आपका ए कॉम्प्लीमेंट। अभी यहाँ पर एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए तो आप यहाँ पर directly A complement equal to इस लाइन को लिख सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको 1 मार्क दिया जाएगा, तो 1 मार्क के लिए आप डायरेक्टली इस लाइन को लिख सकते हैं। तो इस लाइन को अगर आप डायरेक्टली लिखेंगे तो आपको यहाँ पर 1 मार्क मिल जाएगा। मैंने यहाँ पर समझाने के लिए सारा लाइन को लिखा ताकि समझने में आपको कोई भी दिक्कत ना हो, और मेरे ख्याल से भी आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7 को सॉल्व करते हैं, और क्वेश्चन नंबर 7 को सॉल्व कर देंगे तो ये एक्सरसाइज भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। अभी क्वेश्चन नंबर 7 में यहाँ पर हम लोगों को देखिए क्या करना है, fill in the blanks to make each of the following a true statement. तो यहाँ पर हम लोगों को देखिए ब्लैंक स्पेस दिया गया है, तो इन ब्लैंक स्पेस को हम लोगों को फिल करना है। अभी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछा जाए तो 1 मार्क का पूछा जाएगा। मैं यहाँ पर इस, इस, इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर कुछ मान के सॉल्व करूंगा। मान लीजिए यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट है तो हम लोगों को यूनिवर्सल सेट कंसिडर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग यूनिवर्सल सेट यू को मान लेते हैं। मान लीजिए मैं छोटा वाला सेट कंसिडर करूंगा, मान लीजिए यू में 1 2 3 है, और ए सेट मान लेते हैं, मान लीजिए ए सेट में मान लीजिए 1 2 एलिमेंट है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ए कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, ए कॉम्प्लीमेंट मतलब यू माइनस ए, तो यू से ए का एलिमेंट को छोड़ देंगे तो क्या रहेगा, रहेगा आपका 3। तो ए यू को हम लोगों ने मान लिया, ए को मान लिया, तो ए कॉम्प्लीमेंट हो गया आपका सिंगलटन 3। अभी यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप यू को किसी भी यू मान सकते हैं। आप यू में ए बी सी डी मान सकते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, आप इनफिनिट नंबर ऑफ एलिमेंट मान सकते हैं। मैं समझाने के लिए यहाँ पर छोटा वाला सेट कंसिडर किया ताकि समझने में आपको दिक्कत ना हो और जल्दी जल्दी यहाँ पर हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सके। अभी रोमान 1 में आइए। रोमान 1 में हम लोगों को क्या करना है, देखिए हम लोगों को ए यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट का वैल्यू देना है। तो यहां पर देखिए ए यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट, अभी यहां पर ए क्या है, देखिए ए 1 2 और ए कॉम्प्लीमेंट क्या है, देखिए ए कॉम्प्लीमेंट 3 है। तो ए, ए हमारा क्या है 1 2 और ए कॉम्प्लीमेंट क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट 3 आया है। तो 1 2 1 2 और 3 का जब हम लोग यूनियन करेंगे, 1 2 और 3 का जब हम लोग यूनियन करेंगे तो क्या वैल्यू आएगा, 1 2 3 आ जाएगा। और ये नथिंग बट क्या, ये set is nothing but U. तो जब हम लोग ए यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो वैल्यू क्या आएगा, वैल्यू आएगा आपका, वैल्यू आएगा आपका यूनिवर्सल सेट। वैल्यू क्या आएगा, वैल्यू आएगा आपका यूनिवर्सल सेट। तो you equal to हम लोग यू को हम लोग यहां पर यूनिवर्सल सेट मान लिया, ठीक है। नेक्स्ट रोमन 2 में आइए। रोमन 2 में देखिए, रोमन 2 में हम लोगों को निकालना है फाइव कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन ए। अब फाइव कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या है, ये राफ वर्क, ये जो कम, काम हम लोग कर रहे हैं ये राफ वर्क है। आप यहां पर आंसर डायरेक्टली लिखेंगे, ठीक है, आप एग्जाम में आंसर डायरेक्टली लिखेंगे, आप राफ वर्क करके डायरेक्टली आंसर लिखेंगे। फाइव कॉम्प्लीमेंट, फाइव कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या है, फाइव कॉम्प्लीमेंट का मतलब है u minus five. Five complement का मतलब क्या है, u minus five. अब यू क्या है, यू हम लोगों ने एज्यूम क्या है 1 2 3 माइनस फाइव, मतलब फाइव मतलब वो सेट जिसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है। अब इस सेट माइनस इस सेट करेंगे तो वैल्यू क्या आएगा, क्योंकि इस सेट में कोई भी एलिमेंट नहीं है, that means 1 2 3 minus 5 हो जाएगा आपका 1 2 3।
तो फाइव कॉम्प्लीमेंट करने के बाद आया है आपका 1 2 3, that means 5 complement का वैल्यू क्या आया है, 5 कॉम्प्लीमेंट का वैल्यू आया है आपका 1 2 3। इंटरसेक्शन ए, और ए हम लोगों ने माना है 1 2, तो इंटरसेक्शन ए मतलब इंटरसेक्शन 1 2। अभी इन दोनों का कॉमन एलिमेंट लेना है, तो इन दोनों का कॉमन एलिमेंट क्या आ जाएगा, 1 2, और 1 और 2 जो सेट है, ये सेट कौन सा सेट है, ये सेट is nothing but है हमारा ए। तो 5 कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन ए करने के बाद क्या आ रहा है, ए 5 कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन ए करने के बाद ए आ रहा है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट रोमन 3 में चलिए, रोमन 3 में हम लोगों को आंसर करना है, देखिए ए इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट का। तो पहले तो यहां पर हम लोग ए कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे और ए कॉम्प्लीमेंट हमारा 3 आया है, तो यहां पर देखिए A intersection A complement, A क्या है, ए है हमारा 1 2 और इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट है आपका 3। अभी इन दोनों सेट का कॉमन एलिमेंट, कॉमन एलिमेंट लेना है, तो कॉमन एलिमेंट तो नहीं है, that means इसका आंसर हो जाएगा आपका 5। That means A intersection A complement मतलब रोमन 3 में दिया गया है ए इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट, तो ए इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट आ गया आपका 5। अभी यहां पर आप एलिमेंट्स को कोई भी एलिमेंट्स माने, आंसर, आंसर यही आएगा। आप एलिमेंट को आप चेंज करके कोई भी एलिमेंट ले सकते हैं, आंसर यही आएगा, ठीक है। रोमन 4 में चलिए, रोमन 4 में हम लोगों को आंसर करना है U dash intersection A, U dash intersection A. अब you dash का मतलब क्या है, you dash मतलब you complement, you dash का मतलब क्या है, you dash मतलब you complement, और you complement मतलब you complement का मतलब क्या हो जाएगा, you minus you. अब you minus you मतलब you minus you मतलब 1 2 3 माइनस 1 2 3, आंसर क्या आएगा, आंसर आ जाएगा आपका 5। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, you complement का मतलब क्या है, you complement का मतलब होगा आपका you minus you, और you minus you मतलब 1 2 3 माइनस 1 2 3, तो 1 2 3 माइनस 1 2 3 करेंगे तो अल्टीमेटली 5 ही आएगा, ठीक है। तो you complement हो गया आपका 5, you complement intersection A मतलब you complement आ गया आपका 5, और 5 इंटरसेक्शन ए, 5 इंटरसेक्शन ए। अब इस सेट में कोई भी एलिमेंट नहीं है और ए में तो एलिमेंट है 1 2 3 1 2, तो कोई भी एलिमेंट नहीं है, इंटरसेक्शन 1 2 करेंगे तो आंसर क्या आएगा, कॉमन एलिमेंट। इस सेट में तो कोई भी एलिमेंट नहीं है, इस सेट में एलिमेंट है 1 2, पर दोनों सेट का कॉमन एलिमेंट लेना है क्योंकि यहाँ पर इंटरसेक्शन है, तो कॉमन एलिमेंट तो नहीं आ रहा है, that means answer आ जाएगा आपका 5। तो यहाँ पर you complement intersection A का आंसर आ गया आपका 5। तो इसी के साथ ही यहाँ पर हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 7 को सॉल्व कर दिया और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 7 का सोल्यूशन भी आप लोगों को समझ में आया होगा। ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए, और अगर आपने अभी, अभी तक अपना प्यारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक करिए, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you friends for watching this video.